हेलो जोस्तों आज की इस वीडिये में मैं आपको गेट और सेट प्रोपर्टी की बाले में बताने वाला हूं सेसाफ टॉट्टेट में चलिए सबसे बहुत एक एक्जामपल देखते हैं यहां पे तो यहां पे हम लिख रहे हैं खञझ और यहां पेक फासका हम नाम दह रहे हैं फास्ट के बाद यहां पीक को वैरिबुले रहें नाम देडाईर में का घ्लर फिड़न थे설 ओय प्रीघंडे मिन हो पोब्लीक श्रीं डैब कर पईड़ने अध्य गएक है उफके यहां पे हां जस के लिख का जालीए जया तक है यहां पर अप्राइकट यहां पर ब्राइकट यहां पर इंग करेगा एंग को जो आप्रीट फिर्स देतें ब्राइकट यहां पर इंडिक रीज़ गए तो राइए यह हो गया उसके बाद अब यहाँ पर अमीन में पर जाते हैं उसके अदिस्तों पॉस्ट प्रॉस्ट का पॉस्ट पॉस्ट करें पॉस्ट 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 की बाद यहाँ पिए पॉन डॉट दे रहें यहां पे एज आगया इसका वाद होग आज़ान कर रहें इसे नम्बर से जोगे इंटी सरो रहा है इसके बाद गंतोल और राइट लें देख रहें करेंगे अपर यहां प्यां और रिट काएंगे एज को एज कालन इकोल टो प्लस एज यहां पर यहां पर डारेक्ट हम एज लिख यह नहीं कहारा है वह इसलस चाह़कां पिता करेंगे और इक एज जो आउर्ट कर रहा है ऑज क्यों कहारें यहां आप अधिक है मैंने साव पार्मीट पहले से लिखती हैं, दिखिए आप प्रॉपर्टी से मेंबर तक प्रवाइट फ्रैक्सिकल मैंकनिस टो रीड, रीड मतलब यह होता है कि कोई भी चीज लो अगर हम इंटर करते हैं तो वो मैंमोरी में स्टोर होता है, write मतलब कोई भी output skin पे value display होता है उसको write और computer value और private field यहाँ पे private field है उसके बाद property has a gator is called read जो gator होता है उसको read कहते है यहाँ में दीके get जो है उसको read only property और जो setter होता है उसको write only property कहते है अब दीके यहाँ पे code लो प्रोग्राम कैसे work करता है तो यहाँ पर code को debug कीचेगा तो main पे control आएगा उसके दिए अंदर आएगा यहाँ मैंने first class को object create के है f1 यहाँ पे new first constructor है उसके बाद f1.age तो यहाँ पे h है तो यह control यहाँ से उपर आएगा उसके बाद देखें Assigning the h property called set अकसर इस इस call ती यह assign हुडा उसके बाद यहाँ पे set accessor.in call तो यहाँ से set accessor.in call तो इस पर जो होँडा है वो call होडा यहाँ पे f1.age को यहाँ पे value एसांग करें चालिस तो यहाँ पे system.console.write-line तो यहाँ पर h column f1.h तो यहाँ पर यह value डिस्प्ले हो रहा evaluating the h property calls getAccessor call तो यहाँ पर यह getAccessor call होगा यहाँ पर यह getAccessor call होगा return n तो n का value जो भी है 24 यह 24 return करेंगा यहाँ पर इसके बाद console.return यह input one input keyword सरेगा और यह program को terminate करते हैं तो यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर go blackpoint करेंट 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 है चलिए steps देखते हैं कैसे program बढ़ करता है तो f1 प्रेस कीजिए देखिए से पहले control main method पर आया है जो ही value है यहाँ पर value क्या है 24 24 है वो in में जाएगा तो in का value तो प्सुरू में जूरू था लेकिन जैसे ही यहाँ पर value जो हो गया 24 यह in में जाएगा तीक है अब in का वेल फूर यह 24 हो जाएगा तो देखिए अब यह जी रहा है यहाँ पर value यह न है उसके फिर से एफ यह करते हैं अब देखिए set का का काम कटम हो गया तो यहाँ यहाँ पर control back हो गया उसके आप यहाँ पर control.dead है अब यह sit के कावया हो जातर हे आफ्षाब यहाँ दशम आप यहाँ पर kup 뒤에 data qco को कॉर करें कव्रां किया को शक्तोर है 12 के अब यहाँ का कम और शुक्त कर देखिए और यहाँ पे इन mentor यहाँ पर 14 हो गया हो गया पहले यहाँ जेरो था अब यह यह तो यह यह था यह चीजा है यह और गैपता है और property has get is called read तो वो read करता है only property और set के और write only property तो वो write करता है तो एक चोटा से एक्जामपल इस वीडियो में आपको दिखाया है कि कैसे get or set method work करता है इस वीडियो में अगर आपके इस से रिवीडियों कोश्चे हैं तो comment कीजिए जो reply करोंगे तो आज की वीडियो में इतना ही नेट मिलते हैं ये वीडियो में नेट आपकी के साथ थैंक यू